नाखून भी मानुस हरीर का प्रमुक आंग है विद्वे महिलाओं की खुषूर्ती में चार चांग लगाने के लिए नाखूनों की बटी भूमका होती है नाखुनों की सबसे बड़ी बात यहा है कि उन वेक्तियों की स्वास्त की जानकारी उनके नाखुन के रंगों से हो सकती है। इसके अलावा नाखुनों के और भी कई तत हैं जिनके बारे में सायर आप अंजान है। यूनिवर्सिटी आफ नाथ कैरोलाइना ने 2009 में अपने एक अध्यन में बताया कि वेक्तिके नाखुन 3.55 मीमी हर प्रतिमा बढ़ते हैं। हाला कि 1938 में नाखुनों की बढ़ने की दर प्रतिमा तीन मीमी और पचास के दसक में 3.06 मीमी ही रह जाएगी। प्रोटीन और अन्यपॉस्टिक तर्तों के भरपूर आहार के सेवन के कारण नाखुनों की बढ़ने की दर बढ़ी है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि सरीर की ब्रति के साथ मुलिया भी बढ़ी होने लगी। इस कारण मानों के सरीर का रख परिवा भी बहतर हो गया। बढ़ने की गत अलग अलग होती है। पुरष्टों की ऑंगलियों की तुल्णा में महिलाओ, नाकून धीमी गत से बढ़ते है। क्योंकि पुर्सों में महलाओं की तुलना में अधिक हर्मोस होते हैं नाखुनों का बढ़ना मौसम पर भी निर्वर होता है नाखुनों की बढ़ने की गट गर्मी के मौसम में अधिक होती है क्योंकि सरीर दोरा धूप का इस्तमाल कर विटामिन D से बढ़ने में तेज हो जाती है जबकि अन्य मौसम में नाखुनों की बढ़ने की गड़ कम हो जाती है साइड आपको या जानकर आश्चर होगा कि आपके नाखुन आपके स्वास्त के सारे पोल खोल दे आप क्या खाते हैं कैसे खाते हैं आपकी सोच और रहन सहन भी आपके नाखुन दरसाते हैं तेदि आपके नाखुनों की आसपास की तोछा सूख रहिए तो या आपके शरीर के बिटामिन C, पॉलीक एसीड और प्रोटीन की कमी को दरसाता है अगर आपके नाखूनों की बढ़ने की गद्धिमी है तो यह बताता है कि आप प्रोटीन की कमी और विटामिन A की कमी से जूज रहे हैं मानसिक असांद मानो प्रोटीन और जिंकी की कमी भी नाखूनों की ब्रद में बाधक हो सकते हैं कि पीले नाखून फेफड़े संबंदित बीमारियों को दर्साते हैं यदि आपके नाखून में पीला पन है तो यह पीलिया के लच्छन को दर्साता है धूमरपान करना सहत के लिए हानकारक है, साथ ही ये नाखूनों के लिए हानकारक है, कि ये आप धूमरपान करते हैं तो आपके नाखून धीरे धीरे पीले होने लगते हैं, जिनके काड़ आपके शरीर पर कई परकार की बीमारिया भी आ जाते हैं, जिनके काड़ आपके ना आपको मिलती रहे